कौन आया मेरे मन के द्वारे, पायल की झंकार लिए कौन आया। आँख न जाने दिल पहचाने, आँख न जाने दिल पहचाने, सूरतिया कुछ ऐसी, याद करूँ तो याद ना आए, मूरतिया ये कैसी। पागल मनवा सोच में डूबा, एक सपनों का संसार लिए, कौन आया मेरे मन के द्वारे, पायल की झंकार लिए कौन आया। मैंने पूरी पूरी रात गाया है, रात के बारह बारह बजे तक गाया, अगले दिन फिर चार बजे उठ करके गाना शुरू किया है।
अरे वाह! हम्म।
तभी मेरी एवरेज अगर आप निकालेंगे, मतलब बीस हज़ार गीतों की सोलह महीने में, तो आप जान पाएंगे कि एक दिन में मेरा एवरेज रिकॉर्ड क्या होता है।
हम्म, हम्म।
और लोगों को ये विश्वास नहीं होता कि एक दिन में कोई आदमी चालीस पचास गाने भी गा सकता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
बड़ी बात मानते हैं उसको चालीस पचास गाने रिकॉर्ड करने को।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बहुत बड़ी बात है ये अपने आप में।
तो
नमस्कार, हमारे साथ डॉक्टर राजरूप फुलिया जी हैं और डॉक्टर राजरूप फुलिया जी प्रशासनिक अमलों में एक अमिट छाप छोड़ी है, सेवानिवृत्त अधिकारी हैं और इसके अलावा इनकी जो रुचियां हैं वो रुचियां इनकी हैं और बहुत बड़ी उपलब्धियां उन रुचियों में इन्होंने प्राप्त की हैं। और घुड़सवारी, पर्वतारोहण, रिवर राफ्टिंग और पैदल लंबी यात्राएं और अन्य अनेक रुचियां, रुचियों के साथ में सेवानिवृत्ति के बाद में इन्होंने गायन को, संगीत को अपनी रुचि का क्षेत्र बनाया और संगीत के क्षेत्र में, गायन में अनेक उपलब्धियां और रिकॉर्ड जो एक तरह से विश्व रिकॉर्ड हैं वो बनाए हैं। हम फुलिया साहब आपसे पहले जानना चाहेंगे कि ये संगीत के प्रति दिलचस्पी कैसे जागी, कहाँ इसका बीजारोपण हुआ, पहले तो हमें ये बताएं सर।
अरुण जी, बीजारोपण की नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी जीन्स का या ज़िंदगी का एक हिस्सा बचपन से ही था और मैं समझता हूँ ये अधिकतर लोगों के के जो अस्तित्व है उसका हिस्सा होता है।
जी।
क्योंकि ईश्वर ने जो हमें शरीर दिया है, उसके साथ जो आत्मा दी है उसमें, और जो हमें एक विलक्षणताएं दी हैं इंसान के स्वरूप में, उनमें एक जो बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है वो आवाज़ है। क्योंकि अगर आवाज़ नहीं होती, हमें दिमाग होता, सब चीज़ें होती, स्वस्थ शरीर होता, तो बहुत कुछ नहीं होता यहाँ।
हम्म, हम्म।
तो पर हम दुर्भाग्य से इसके महत्व को नहीं पहचानते कि आवाज़ में क्या छुपा है, आवाज़ की मधुरता में क्या छुपा है, आवाज़ के माध्यम से क्या-क्या किया जा सकता है। अगर हम गौर करने लगें तो ये बहुत कुछ करती हैं और दुनिया में बहुत बड़ा रोल है आवाज़ का। तो इसलिए और दिमाग में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं मैं समझता हूँ जिससे कुछ लोगों को आवाज़ें अच्छी लगती हैं, मीठी आवाज़ें अच्छी लगती हैं, जिसको हम गीत संगीत कहते हैं।
जी।
तो गीत संगीत भी जो ईश्वर ने दिया है वो प्रकृति में दिया है, पक्षियों को दिया है। आप देखेंगे तो पक्षी मीठी बोलते हैं, उनकी आवाज़ें जो है, और उनकी आवाज़ों को सुनने के लिए हम तरसते हैं, उनकी आवाज़ों को सुनकर हमें सुकून मिलता है, उनकी आवाज़ों को सुनकर हम उठते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो ये सारी चीज़ें ये आवाज़ के महत्व हैं और इसलिए बचपन से ही मुझे गाने सुनने का शौक़ था। मेरे माता-पिता भी अच्छे गाते थे, मेरी माँ बहुत अच्छा गाती थी, तो वो हमें जीन में मिला है।
हम्म।
और गांव की महिलाएं गाती थी, गांव की महिलाओं के गीतों को हम सोते हुए, जागते हुए, चारपाई पे लेटे हुए, जब महिलाएं स्नान करने जाती थी लड़कियां, उनके गीतों को, क्योंकि उस समय इकट्ठे होकर के गाते थे तो दूर दूर तक आवाज़ें सुनती थी। सावन के गीत हों, फागुन के गीत हों, ब्याह शादी के गीत हों, किसी भी तरह के हों।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ तक कि आ, मतलब आ, बहुत सारी जगहों पर तो मृत्यु के बाद रोना भी गीतमय होता था एक तरह से।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये ज़िंदगी हमारी गीतों के साथ बनी है, साजों के साथ, सुरों के साथ, म्यूजिक के साथ। तो बचपन से मुझे उस चीज़ का शौक़ रहा और किस्मत से, क्योंकि गांव में ये चीज़ें तो इनका महत्व भी नहीं होता, इनको सिखाने वाले भी कोई नहीं होते, और गरीब परिवार से आए हुए बच्चों को तो और ही कहीं मौका नहीं मिलता। जो लोग, जो बच्चे उन परिवारों से आए हैं जिनके घरों में साज हैं, जिनके माँ बाप संगीतज्ञ हैं, जो उन जातियों से, उन वर्गों से संबंधित हैं जहाँ पर कि गायन और ये उपलब्ध है, वहाँ सिखाने वाले उपलब्ध हैं, उनकी बात अलग है। लेकिन गरीब बच्चे या गांव के बच्चों को ये चीज़ें उपलब्ध होना, और ना ही वहाँ महत्व होता है, क्योंकि गांव में तो रोजी रोटी का महत्व है, उससे बढ़ के या उसके आगे चलेंगे तो शिक्षा का महत्व है।
हम्म, हम्म।
और इसलिए कोई आदमी ये कहे कि संगीत सीखना या और कोई बात करना तो वो फजूल का काम सा लगता है, लेकिन ये ज़िंदगी का अपना महत्व और हमें अच्छा लगता था। और उस समय क्योंकि रेडियो आ गया था सिक्सटीज़ में, मैं फिफ्टी फोर में पैदा हुआ, तो सिक्सटीज़ में रेडियो आ चुके थे, तो उस पर जो गाने विविध भारती में, सिलोन, रेडियो सिलोन से या इस तरह से बजते थे, तो उनको पकड़ने की कला थी, उनको सीख लेने की, सुनते दो चार बार सुन लेने के बाद उनको कॉपी करके, बंदरों की कॉपी जो होती है, मंकी वाली चीज़ बात में जो कहते हैं, तो उस तरह से हम उसको कॉपी करते थे, सीखने की कोशिश करते थे और वो सुर और वो चीज़ें हमें याद होती थी।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो बचपन में ही सीखा। उसके बाद तो फिर पढ़ाई का जैसे मैंने बताया कि जॉब किया, इवनिंग कॉलेज से पढ़ाई की, अपना सारा काम किया, दिल्ली में रहे और भी बहुत सारे काम स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशनों को में भी अपने समय दिए, धन दिया। तो उन सारी चीज़ों के करते हुए इस चीज़ को ज़्यादा आगे और प्रशासनिक सेवा में आने के बाद थोड़ा लिमिटेशन हो जाती है कि आप एक अधिकारी हैं तो वहाँ पे आप दूसरे लोगों को पूछताछ तो कर सकते हो, उनको डांट तो सकते हो, लेकिन वहाँ पे गीत गाना या और चीज़ें करना जो है वो माकूल नहीं बनता।
जी। हम्म हम्म।
तो इसलिए वो चीज़ पीछे। और दूसरा जैसे मैंने आपसे चर्चा में बताया कि मेरा काम ये रहा कि मैं जिस भी जगह पर गया तो मैं जुनून से और मेरी स्पीड वो होती थी जो जेट स्पीड होती है काम करने की, तो इसलिए मैं अपनी सारी एनर्जी को उसी चीज़ में लगाता था, इसलिए ये चीज़ें शौक़ मेरे पीछे रहे।
हम्म
और ज़िंदगी की मैंने जैसे बताया, मेरी तीस चालीस साल की उम्र तक मेरे ज़िंदगी के जितने भी मुझे कुछ अचीव करना था अपनी ज़िंदगी में वो मैं कर चुका था और मैं संतुष्ट था कि मुझे अब कुछ नहीं करना, सिर्फ एक बात बची थी, वो था संगीत, जिसको मैंने रिटायरमेंट के बाद से फिर ट्राई किया।
हम्म।
और जैसे मैंने आपको बताया था कि जी जी।
एक बार अ, हम अ, अ, आपको माँ अ, अ, गाती थी, उनका गाया कोई गीत यदि हम्म, याद आता है तो।
अभी तो मुझे याद नहीं आएगा, वो ज़्यादा रामायण के गीत गाती थी, रामचंद्र जी के गीत या भगवान के गीत जो होते थे, मीरा के गीत, इस तरह के गीतों को वो गाँव में गाए जाते थे वो, तो इस तरह के तो वो उनको आ, मैं कभी-कभी जैसे चारपाई पे बैठे हुए हमें सुनाती रहती थी, ऐसे शाम को आ, गाती थी, इस तरह से करते थे।
हम्म हम्म हम्म, जी जी।
लेकिन अभी वो गीत मुझे एग्जैक्ट बहुत समय हो गया, लंबा समय, ये सिक्सटीज़ की बातें हैं, तो वो
हम्म जी जी। रेडियो पे जो आपने गीत सुने अ, पहले अ, पहला गीत यदि आपको याद आता हो या कोई पुराना गीत जो सुनते थे आप।
पहला तो नहीं, पर पुराने गीत मैंने बहुत सुने हैं और वो सब मुझे याद, जैसे मैंने बताया आपको कि मुझे अब जो गाने में जो मुझे धुनें याद हैं उस समय की और उस गाने के सही शब्द भी, अल्फाज भी और उसका सुर भी याद हैं, वो उसी समय के मेरे दिमाग में वो हैं जो पुनः उभर आए उस तरह के।
जी जी। जी। हम्म हम्म। जी।
जैसे बहुत पुराने गीत, वो सिक्सटीज़ सेवेंटीज़ के गीत जो मैंने सुने उस समय जब मैं पढ़ रहा था, वह दिल्ली में आईएएस की तैयारियां कर रहा था, उस समय के जो सुने हुए गीत हैं वो सारे मुझे याद हैं, पुराने जितने गीत हैं, मतलब अधिकतर गीत अभी भी जहन में हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अ, यदि कोई गीत आप अ, गा दें तो।
अब इनमें से 20,000 गीत जो गाए हैं उनमें से अब ये ध्यान करना तो मुश्किल है, पर कोई भी अगर आप कोई सुझाव बताएं पुराने कोई भी गीत जो है ऐसा, तो मैं तकरीबन गा दूंगा।
जी। कोई भी गीत, आपका पसंदीदा गीत हम दर्शकों के लिए।
अच्छा चलो, पसंदीदा तो बहुत हैं मेरे गीत, और मैं ज़्यादातर मेलोडी वाले जो गीत हैं, जिनमें मिठास है, जिनमें सुर है, जिनमें राग हैं, वो वो मुझे ज़्यादा भाते हैं, अच्छे लगते हैं।
जी। जी। हम्म हम्म।
उनको सुनने से मुझे सुकून मिलता है और उनको मैं गाना भी पसंद करता हूँ। इस तरह से बहुत गीत गाए हैं। एक गीत जो मैं इसमें गाऊंगा, वो बड़ा डिफ़िकल्ट गीत है वैसे, पर वो मुझे लगता है वो बहुत पुराना नहीं है।
जी जी।
बहुत पुराना अगर आप पूछेंगे तो मुझे जो मैंने पहले सुना था वो सुना देता हूँ, उसकी थोड़ी सी लाइन जो उस समय का है, मेरे बचपन का कह लीजिए।
जी। हम्म।
कौन आया मेरे मन के द्वारे, पायल की झनकार लिए, कौन आया मेरे मन के द्वारे, पायल की झंकार लिए, कौन आया। आँख न जाने दिल पहचाने, आँख न जाने दिल पहचाने, सूरतिया कुछ ऐसी, याद करूं तो याद ना आए, मूरतिया ये कैसी। पागल मनवा सोच में डूबा, एक सपनों का संसार लिए, कौन आया मेरे मन के द्वारे, पायल की झंकार लिए, कौन आया। एक स्टैंजा मैंने गुनगुनाया उसका, बहुत पुराने गीत का जो काफ़ी दिनों से नहीं गाया मैंने।
वाह, बहुत खूब। जी जी जी। हम्म हम्म।
जी।
तो अ, ये सफ़र अ, किस तरह से शुरू होता है कि आप निश्चित तौर पे जो काम करते हैं वो दीवानगी की हद तक जा कर के करते हैं, तो ये संगीत के प्रति जो दीवानगी अ, की प्रक्रिया है इसकी यात्रा है उससे हमें अवगत करवाएं।
जो ये संगीत की जुनूनी चीज़ है, क्योंकि मैं जुनून से काम को करता हूँ और जो काम मुझे पसंद आता, अच्छा लगता है, उसकी एनर्जी मुझे उसमें मिलती रहती है, मैं उसमें थकता नहीं कभी।
जी। हम्म। जी।
तो इसलिए जो जुनून वाला काम हुआ ये अचानक ही हुआ है, मुझे भी ये उम्मीद नहीं थी कि ये इस हद तक जाएगा।
हम्म।
मुझे इतना ही था कि ये मेरा शौक़ है आखिरी, और इसको मैं कोशिश करूँगा, प्रयास करूँगा इसे पूरा करने का और अपनी इस आखिरी अपने जीवन की ये तमन्ना भी पूरी करने का कि मैं अपने गायन के काम को भी मैंने किया।
जी।
लेकिन मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि मैं इस हद तक इसमें सफल हो पाऊँगा, क्योंकि इस उम्र में, पैंसठ साल की उम्र में आवाज़ों में दम होना और ये होना मुश्किल होता है, वो स्टेमिना होना, इतना गाना, क्योंकि गा, गायन आपसे स्टेमिना मांगता है। और फिर इस थके मांदे शरीर में वो उनकी जो धमनियाँ हैं और चीज़ें हैं उनमें वो दम होना, वो सुर होने, ये सब चीज़ होना। लेकिन ये मैं समझता हूँ ईश्वर कृपा है और मेरे जो पूर्वज और मित्र लोग हैं सब शुभ चाहने वाले, और मेरे अपना कुछ पुण्य कहिए इंडिविजुअली भी, जिसके कारण से ये चीज़ सामने उभर कर आई कि जब मैं इनको गाता गाया मैंने इन चीज़ों को, तो मुझे इससे इतनी एनर्जी मिलती रही और मैं एक एक दिन में सैकड़ों गीत गाता रहा और मुझे कभी थकान नहीं हुई।
हम्म।
एक दिन के बाद दूसरे दिन भी इतने ही गीत, तीसरे दिन भी इतने ही गीत।
हम्म।
जो मेरा अपना एक स्टाइल है जुनूनी काम करने का कि मैं एक दिन से के बाद थकता नहीं, दूसरे दिन मुझे उससे ज़्यादा एनर्जी होती है।
हम्म।
तो अठारह अठारह घंटे मैंने पूरी पूरी रात गाया है, रात के बारह बारह बजे तक गाया, अगले दिन फिर चार बजे उठ करके गाना शुरू किया है।
अरे वाह! हम्म।
तभी मेरी एवरेज अगर आप निकालेंगे, मतलब बीस हज़ार गीतों की सोलह महीने में, तो आप जान पाएंगे कि एक दिन में मेरा एवरेज रिकॉर्ड क्या होता है।
हम्म।
और लोगों को ये विश्वास नहीं होता कि एक दिन में कोई आदमी चालीस पचास गाने भी गा सकता है।
हम्म। हम्म।
बड़ी बात मानते हैं उसको चालीस पचास गाने रिकॉर्ड करने को।
जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बड़ी बात है ये अपने आप में।
तो इसलिए, लेकिन मेरे लिए ये सहज रहा और मैंने एक दिन नहीं बहुत दिन तक ये किया। मैंने ये जुलाई उन्नीस सौ ये किया था, मैंने बीस दो हज़ार उन्नीस से अठारह से मैंने यात्रा शुरू की, जुलाई जुलाई फर्स्ट जुलाई फर्स्ट जुलाई से स्टार मेकर ऐप और से शुरू की।
जी, 2018 से जुलाई। जी।
उसके बाद समयूल ऐप पे आया मैं, तो दोनों पर मैंने जो बीस हज़ार गाने अक्टूबर 2019 तक 16 महीने में रिकॉर्ड कर दिए थे।
जी। अच्छा जी, अच्छा जी।
तो आप ये जान सकते हैं।
ये रिकॉर्ड है अपने आप में निश्चित।
हाँ, ये मेरे ये चौथा रिकॉर्ड है मेरा गानों का।
जी।
पहला रिकॉर्ड था मैंने नौ महीने में दस हज़ार गाने रिकॉर्ड किए थे। दूसरा रिकॉर्ड था मेरा मई 2019 में मैंने बारह हज़ार इंडोनेशियन गाने रिकॉर्ड किए थे, जो इस भाषा को मैं जानता नहीं।
इंडो अच्छा जी, अच्छा जी।
इंडोनेशियन भाषा के बारह बारह सौ गाने एक महीने में किए थे। टोटल मैंने दो हज़ार से ज़्यादा गाने किए थे दूसरी भाषाओं के मिला के, लेकिन अकेली इंडोनेशियन भाषा के बारह सौ गाने मैंने एक महीने में रिकॉर्ड किए थे।
जी। जी।
ये मेरे नाम रिकॉर्ड है, ये भी इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और एक दिन में तीस मई 2019 को मैंने 202 गाने रिकॉर्ड किए थे इंडोनेशियन।
अच्छा, इंडोनेशियन भाषा के 202 गाने, वाह।
इंडोनेशियन भाषा के एक दिन में 202 गाने रिकॉर्ड किए, वो रिकॉर्ड मेरे नाम दर्ज है। तीसरा।
हम्म।
चौथा रिकॉर्ड अब ये बीस हज़ार गानों का है जो मैंने 16 महीने में अक्टूबर 2019 तक जुलाई 2018 से लेके और अक्टूबर 2019 तक 20,000 गाने 25 भाषाओं में, जिसमें 13 भाषाएं विदेश की हैं जिनको मैं नहीं जानता हूँ।
जी। हम्म। हम्म, हम्म,
उसमें स्पेनिश है, पुर्तगीज़ है, टर्किश है, ये सारी भाषाएं शामिल हैं।
हम्म,
इंडोनेशियन है, फिलिपिनो है, जिन भाषाओं को मैं पढ़ नहीं सकता हूँ, जानता नहीं हूँ, इस तरह।
हम्म। हम्म, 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 हम्म।
और 12 भाषाएं।
तो ये कैसे आप अ, गाते हैं, कैसे अ, क्या प्रक्रिया रहती है?
अ, बस गाना तो क्योंकि जैसे मैं हिंदी गानों को गाता हूँ, हाँ, आज उसमें स्क्रिप्ट जो होता है वो इंग्लिश में होता है, हिंदी में भी होता है, इंग्लिश में भी होता है।
हिंदी हिंदी या इंग्लिश में जी लिखा होता है। जी, ठीक।
जो पर जो दूसरी भाषाओं के गाने हैं या तमिल के, तेलुगु के, इनके कन्नड़ के, इनके जो गाने हैं, इसका स्क्रिप्ट इंग्लिश में होता है।
जी। हम्म। जी, जी।
समस्या यही होती है कि उसको आप सही रूप से उस शब्द को उच्चारण कर सकें, तो वो पकड़ने वाली बात होती है।
हम्म, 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 हम्म। सुरलय और शब्दों का उच्चारण भी।
हाँ, सुरलय तो चलो आ जाता है। सुरलय चूँकि आप गायक हैं तो गायक हैं तो जब दूसरा आदमी गा रहा है तो वो गाने पकड़ लेना कुछ भाषाओं में दिक्कत हो सकती है, अधिकतर के अंदर आपको पकड़ने की आदत हो जाती है।
जी। हम्म, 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 हम्म।
समस्या आती है उस शब्द को सही उच्चारण करना, उसको जो लिखा हुआ है इंग्लिश में उसको उस रूप से पढ़ना या पकड़ना जो है ना, तो वो करने के बाद आता है कि जैसे धीरे धीरे आप सुनते रहेंगे या दूसरे को सुनते हैं वहाँ, क्योंकि मैंने अधिकतर ड्यूएट्स गाए हैं।
जी बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
मेरे जो इंडोनेशियन मित्र या दूसरी भाषाओं के मित्र थे वो ड्यूएट्स गाना बना के मुझे उसको कंप्लीट करने के लिए भेजते थे, तो मैंने उनको गाए हैं।
जी। अच्छा जी, जी।
तो मैं मुझे ये सह, सह, सहयोग हो जाता था कि मैं उनको सुन के और उनके हिसाब से उन शब्दों को पकड़ लेता था कि उन्होंने उस शब्द को क्या कहा है।
जी, जी, जी। हाँ, हाँ, हाँ।
तो जो उन्होंने कहा है उसी तरह से मैं उसको, और धीरे धीरे करके जब मैं हज़ारों गाने गा गया तो उसके बाद तो फिर चूंकि अगर हिंदी के आपने सौ गाने भी गा लिए तो उसमें जो हिंदी की वोकेबलरी है वो अधिकतर आ जाती है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
जो भी गानों की, चाहे प्यार की वोकेबलरी है चाहे कोई और चीज़ की है, तो उसमें वो शब्द आपके आ जाते हैं जिनको आप समझने लग चलते हैं, तो इस कर से सहज हो जाता है फिर।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
लेकिन ये बहुत मुश्किल काम है, इसमें पूरा समय लगाना पड़ता है और चीज़ करनी होती है, लेकिन करने से आता है।
हम्म।
और मैं इसलिए मैं आपको ये मैं कह रहा हूँ कि ये शायद मेरे लिए रास्ता खुलना था कि इन भाषाओं का, ये भी मेरे लिए एक मिरेकल था कि मैं दूसरी भाषाओं में गाने लगा। किसी एक मित्र ने मुझे एक बंगाली गाना भेजा, मुझे वो अच्छा लगा।
हम्म।
मैं घूम रहा था अपनी छत पर शाम को, मैं लंबी बॉक्स छत पे कई घंटों करता हूँ, वो गाना आया, किसी एक मेल मित्र ने भेजा, वो बंगाली गाना था, वो अभी भी है, वो वीडियो में था वो, और मुझे लगा कि मुझे इसको रिकॉर्ड करना है।
जी। जी।
मैं उसके साथ उसी समय मैंने ज्वाइन किया और वो गाना मेरा पहला गाना था, मैंने पहली बार एक बार सुना उसको, सुन के मैंने उसको ज्वाइनिंग दे दी और मैंने भेज दिया।
हम्म।
तो उनकी ओर से इतने अच्छे कमेंट्स आए कि आपने तो इस गाने को बहुत अच्छा गाया। पहली बार मैंने बंगाली गाना या किसी और भाषा का गाना गाया जिसको मैं नहीं जानता था।
अरे वाह, क्या बात है। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
उसके बाद से मुझे मोटिवेशन ये रहा कि मैं ये कर पाऊँगा, तो मैंने बंगाली, दूसरे तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, के, मलयालम, इन सब भाषाओं के, मराठी, गुजराती, पंजाबी, तो इन सभी सभी भाषाओं के, उड़िया उड़िया, असमी असमी, मिजोरम, मिजो, हाँ, इन सब भाषाओं में गाया मैंने।
हम्म। तो हिंदी हिंदी के अलावा किसी अन्य भाषा का? जी। अच्छा जी। हम्म हम्म हम्म,
भारत की बारह भाषाओं में और तेरह और दूसरी भाषाओं में बाहर की।
जी। जी।
जी। पर मेरे जो 20,000 गाने यूट्यूब उस पर हैं, स्टार मेकर और स्म्यूल पर हैं, उनमें मेरे ये सारे मेरे गाए हुए जो गाने हैं, हज़ारों गाने, मतलब इंडोनेशियन भाषा के मेरे कम से कम 3000 से ऊपर गाने वहाँ पर हैं, मेरी आवाज़ में गाए हुए गाने।
तो हम्म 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 अच्छा जी जी जी। हम्म
और इस तरह और भी काफ़ी भाषाओं के सैकड़ों सैकड़ों गाने मेरे, हर एक भाषा में मैंने सौ सौ से ऊपर गाने ज़्यादा ही गाए हैं, किसी में 500 से ज़्यादा गाए हैं, किसी में हज़ार से ज़्यादा गाने गाए हैं।
हम्म
और मैं उनको एंजॉय करता हूँ, मुझे अच्छे लगते हैं।
जी जी जी।
बल्कि कई बार तो मुझे हिंदी गानों से भी ज़्यादा सहज लगते हैं उन गानों को गाना।
हम्म
हिंदी गाना जो नया निकलता है उसको एक बार में सुन करके गाना कई गानों को मुश्किल होता है, लेकिन बाहर के कई गानों को, इंडोनेशिया के गानों को मैं बिना देखे गाता हूँ, बिना बिना सुने गाता हूँ।
हम्म हम्म अच्छा। अ, एक और जिज्ञासा कि आप अ, इतना अ, के अ, गाते हैं और निरंतरता में आप गाते हैं, बहुत समय देते हैं, तो अपनी आवाज़ को अ, बनाए रखने के लिए क्या विशेष उपाय आप करते हैं कि आप अ, अपनी आवाज़ से काम लेते रहें, कि खान-पान और जीवन शैली में भी आपने क्या परिवर्तन किए हैं, ये भी हम जानना चाहेंगे आपसे।
जी। हाँ, कुछ परिवर्तन खास तो नहीं किए, लेकिन मैंने जैसे बताया कि आवाज़ जो इतनी बड़ी then है, जब हम गायन की तरफ जाते हैं तब हमें इसका महत्व और पता चलता है।
जी जी।
अदरवाइज़ तो हम ये समझते हैं कि हम अपनी आवाज़ से जो कुछ कहना होता है उतना कह तो लेते ही हैं, किसी को कहना हो जैसे भी शोर शार मचा के, जोर लगा के, जो भी है तो काम चलता है। पर जब आप गायन में चलते हैं तो आपको ये पता चलता है कि एक बहुत बेहतरीन चीज़ ईश्वर ने हमें दी है और इसको संभाले बिना काम नहीं चलता।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए जब आप गायन में जाते हैं तो पहले तो ये होता है कि आपको अपने अंदर, हम बहुत सारे मल अपने अंदर इकट्ठा करते रहते हैं जो हम खाते हैं और चीज़ें करते हैं इस तरह की, जैसे चिकनाई या दूसरी या और कोई भी बातें, और आजकल तो बहुत सारे पॉइजन हमारे शरीरों में जाते हैं, तो वो सारे हमारे अंदर जाके जमा होते रहते हैं।
हम्म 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 जी।
इसलिए आदमी को कफ होती है, खांसी होती है, दूसरी चीज़ें होती हैं। तो वो वो चीज़ें जब आप गायन में चलते हैं तो वो सारी निकलती हैं।
हम्म
तो शुरू शुरू में जैसे हमने जब गाना शुरू किया, हालांकि हम कुछ ज़्यादा ऐसा नहीं खाते थे, मेरा ज़िंदगी सिंपल है, मैं अपना खाना खुद बनाता हूँ और ज़्यादा तेल नहीं खाता, मसाले नहीं खाता, मिर्चें नहीं खाता, कुछ नहीं खाता, सिंपल बॉयल टाइप खाता हूँ, ज़िंदगी भर यही खाया है।
हम्म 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 जी।
लेकिन उसके बावजूद भी हवा पानी में और हमारे जो खाद्य हैं उनमें इतनी सारी चीज़ें हैं कि उनसे भी काफ़ी अंदर कफ इकट्ठा होता रहता है, और वो जब तक आप उसको मांजते नहीं हो तब तक वो निकलता नहीं।
हम्म हम्म जी।
तो जब आप गाते हैं तो वो निकलता है, आता है, वो बीच में आपको रुकावट डालेगा।
हम्म हम्म
सवेरे आप उठेंगे तो मंजन और वो भी अच्छी तरह करने पड़ते, सिर्फ ऐसे नहीं भाई दांत में वो अपना वो ब्रश घुमाया, वहाँ का मुंह साफ किया, अंदर में बहुत कुछ है।
हम्म
तो अपने पेट के अंदर की जो वेस्ट है, जो कलेक्शन है उसको निकालना पड़ता है, तो उससे शरीर शुद्ध होता है।
हम्म। हम्म।
और फिर मैंने एक और चीज़ देखी है कि आपकी आवाज़ बदलती है।
हम्म।
मेरी जो पहले गानों की रिकॉर्ड है, एक साल में ही उसमें अधिकतर दूसरा बदलाव आया है। और लोग भी ये बात कहते हैं कि आपने जो छः महीने पहले गाया था और अब छः महीने के बाद गा रहे हो, उसमें बदलाव है।
हम्म। हम्म।
तो उस मैं ये देखता हूँ कि शरीर में इंसान के भगवान ने जो हमारी वोकल कॉर्ड है उसके अलावा भी आवाज़ की नसें दी हैं जो खुलती हैं, और जब वो खुलती हैं तो आपकी आवाज़ में और गीत में, संगीत में आपके दूसरे आयाम आते हैं।
हम्म।
आपकी सांस प्रोलॉन्ग होती है, आप लंबे समय तक लंबा गा सकते हैं एक ही सांस में। तो ये चीज़ें प्रैक्टिस से आती हैं और मैंने इन चीज़ों पे रियाज़ किया।
हम्म।
मेरे एक म्यूजिक टीचर हैं, वो चंडीगढ़ से आते हैं, चार पाँच साल से मेरे साथ हैं।
अच्छा जी।
तो हम बैठ कर के घंटों घंटों यहाँ रियाज़ करते हैं।
हम्म। हम्म।
और एक बच्चे हैं यहाँ के, एमएससी म्यूजिक किया है उन्होंने, चमन यूनिवर्सिटी के ही, तो वो भी आते हैं मुझे वो कराने रियाज़।
हम्म। जी जी जी।
तो हम बैठ कर के जो है म्यूजिक के साथ, मेरा म्यूजिक रूम है उसमें हम इसकी रियाज़ करते हैं सब।
हम्म। जी जी जी।
तो उससे जो है अब ये है कि अब मुझे कोई कफ नहीं आता या और चीज़, कभी कभी कोई और चीज़ आ जाती है, फॉरेन एलिमेंट या जो खाई गई चीज़ें हों, सब्जी रोटी जो है उसमें कुछ चीज़ें हों, तो वो भी शरीर अब बाहर निकाल देता है, ये होता है।
हम्म। हम्म।
पर कभी अगर होगा तो वो आपकी इसको आवाज़ को बाधा करता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो इसलिए देखना पड़ता है कि हम, और दूसरा जो है संगीत में जो होता है वो ठंडी चीज़ों से को अवॉइड करते हैं लोग।
हम्म।
पानी भी गर्म, मैं पानी भी गर्म पीता हूँ और मुझे आदत है अक्सर गर्मियों में भी गर्म पानी पीने की अच्छा लगता है
जी जी जी। हम्म। हम्म।
पीने से, इस तरह का। तो बस इतना ही ख्याल करना होता है, ज़्यादा कुछ नहीं है कि वो बाकी फिर आप उसको जैसे जैसे प्रैक्टिस करते हैं तो वो बढ़ती रहती हैं चीज़ें।
जी जी। हम्म। हम्म।
नहीं तो बड़ी उम्र में थोड़ा आवाज़ को संभाल के रखना मुश्किल होता है।